गाइज, विल्कम टू जीरियो कैमपस, तो यह question है find the value of x-y का whole cube इस सरीके से देखिए, आप पूरा यहां तक लिखा हुआ है, तो इसको आप अगर पूरा-पूरा करने जाओगे तो कम से कम 3-4 मिनिट लगेगा और मैं आपको एक ऐसा shortcut बताने जा रहा हूँ, जिसमें यह ए चेक किया जाया लग से, तो कुछ नहीं आएगा, मतलब क्या आ रहा है, यह z था, 0 आ रहा है, इसका मतलब अगर मैं, यह क्या लिखा था मैंने, a plus b plus c, क्योंकि a plus b plus c माना था इसको, तो अभी आपको पता है कि a plus b plus c 0 आता है, तो आपको एक formula याद आ गया होगा, कि a q plus b q plus c q is equal to 3 a b c, तो बस यहीं पर पूरा question खतम होगया, solve करने की जर्वती नहीं है, यह a q a, यह b q a, यह c q a, मतलब की 3 a, b, और यहाँ पर c लिख दो, c लिख दो, देखो आपको समझ में आ रहा है यहाँ पर, और यह क्या लिखा हुआ है, x minus y नीचे में, y minus z, और z minus x, तो अ y minus z को y minus z के साथ, और इस x minus y को x minus y के साथ, कितने असानी के साथ answer आगया 3, तो यह आपका answer, इसी वीडियो में मैं आपको एक और question दिखाता हूँ, मैं question लिख कर आता हूँ वापस, हाँ तो यह है question, इसको अगर आप बनाने जाओगे, तो काफी लेंदी है, जैसे कि मैं थ ऐसे भी बोल सकते हो, कि a plus c हो जाएगा minus b, इसमें से मैं यह बोल सकता हूँ, कि minus a plus b क्या होगा, c होगा, और minus a plus c क्या होगा, b होगा, ठीक है, तो अगर आप पहले इससे कुछ हम लोग एक नया equation करेंगे, और इससे कुछ एक new equation करेंगे, ठीक है, तो देखते है, यह वाल plus c के बतले में, minus a plus b पुट करेंगे, और इसका square कर देंगे, plus b c, c के बतले में क्या पुट करेंगे, minus a plus b, ठीक है, देख पार हो, इसको मैं यहाँ से इससे नीचे continue कर रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि यह अब नहीं दिख रहोगा, अब दिख पार आपको, कि इसको यहाँ से पिर ऐसे कर देंगे, a plus b, तो देखो, हाँ, ठीक है, b square, b square, plus, यह minus square, plus हो गया, है ना, और a plus b का holy square, पुछा जार आप से, तो a square plus b square, plus 2ab, और यह दोनों multiply कर दो, तो कितना हो जाएगा, minus a b, और minus b square, ठीक है, अब देखो, minus b square, plus b square से कट गया, और a square आ गया, a square plus b square, और य आपका, इस चीज़ का जो value है, वो इतना आया, ठीक है, उसी तरीका से, similarly, similarly, आप यहाँ पर put करोगे, क्या, वापस से इसको ले लो, जो लाना हमें, यह denominator जो है, वापस से इसको ले लो, तो यह कितना आएगा, देखा जाए, b square, plus c square, plus bc, अब इसका value आप क्या लिखोगे b, जो हमने लिया है, उसके जगह में लिख दो, अच्छा, ऐसा क्यों कर रहे है, ऐसा हम लोग इसलिए कर रहे है, क्योंकि, यहाँ पे, जो सारा values दे रखा है, वो a और c में है, तो हमको b eliminate करना है, यहाँ पे a और b में है, तो हमको c eliminate करना है, लेकिन देखो, अभी इसको, म whole square, minus को मत भूलना आप, plus c का direct direct लिख दो, और यहाँ पे जो b का यह वाला value है, वो भी लिखो, minus a plus c का whole square, whole square नहीं है, बगल में c लिख दिया मैंने, अब देखो, यह क्या होता है, यहाँ पे लिखता हूँ, तो यह a plus c का whole square, minus minus plus a square plus c square plus 2ac, 2ac plus c square, और यह minus c square, तो plus c square, minus c square से कट गया, यह a square आगया, plus c square आगया, minus c आगया, अभी आप देखो, एक यह चीज़े और एक यह चीज़े, तो वापस से जब हम लोग value पूट करने जाएंगे, तो आप देखो, कि इसका value यह आया है, मतलब अभी जब हम लोग इसको रखेंगे, इसका value यह आया है, ठीक ह अब मैं आपको एक छोटी सी जगह में इसको solve करके दिखाता हूँ, आप सिर्फ यह question को देखो, इतना कुछ solution देखने के जरुवत नहीं है, सिर्फ यह question देखो, ठीक है, यह question रहा है, और यहाँ पर solution में आता हूँ, आपको इसमें let करना है, let, कि यह a plus b plus c अगर 0 आ रहा ह 1 का isique 1, plus minus 1 का isique 1, plus a,b है तो यह minus 1 हो गया, by b square मतलब one, c square मतलब 0, اور bc, मतलब minus 1 और 0, मतलब कितना हो गया, 0, उसके बाद c square देखो 0, c ए कितना? 0, और a square, one, by b square, one, c square, 0, और bc, 0, तो नीचे कितना है, यह उपर आ गया, यह से कट गया, तो उपर आ गया, वन बाइ इस तरब भी आगया प्लस वन बाई वन बाई वन प्लस वन बाई वन मतलब टू कितना आसानी के साथ यह वला आंसर आगया ओके चलिए फिर नेक्ट वीडियो में मिलते हैं लोग नेक्ट कुर्चिन के साथ थैंक यू